यू। कल अपन ने देखा था आइसोमेरिज्म का टॉपिक था, जिसके अंदर अपन ने आइसोमेरिज्म की डेफिनेशन देखी थी। Then उसके बाद में स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म देखा, चैन आइसोमर्स देखा, पोजीशन आइसोमर्स देखा, फंक्शनल ग्रुप आइसोमर्स देखा, मेटामर्स के बारे में पढ़ा। आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है हमारे पास में टॉटोमेरिज्म। टॉटोमेरिज्म, ये जो टॉटोमेरिज्म है ये स्ट्रक्चरल आइसोमर्स का ही एक पार्ट है। क्लियर? तो देखते हैं definition. Tautomerism is a structural isomers, structural isomers, uh, tautomerism is a structural isomers that compound are readily interconverted, interconverted, कि कंपाउंड्स जो है वो एक दूसरे के अंदर क्या हो जाते हैं, इंटरकन्वर्ट हो जाते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, टॉटोमेरिज्म कहते हैं। क्लियर? मेटामेरिज्म के अंदर अपन ने देखा था कि मेटामेरिज्म के अंदर ग्रुप कंपाउंड्स चेंज हो रहे थे। क्या चेंज हो रहे थे? कंपाउंड्स। यहां पर क्या चेंज हो रहा है, एक दूसरे में इंटरकन्वर्ट हो रहे हैं। क्लियर? जैसे अपन एग्जांपल देखते हैं कि हमारे पास में है NH2 single bond CH single bond R C double bond O single bond O single bond H। ये हमारे पास में है अल्फा एमिनो एसिड। क्या है? Alpha amino acid, alpha amino acid. ये वाला पार्ट एसिड, ये वाला पार्ट अमोनिया। क्लियर? और हमें पता है कि यदि अमोनिया सब्स्टिट्यूएंट बनता है तो हम उसको क्या कहते हैं, एमिनो ग्रुप कहते हैं। यानी ये एमीन है और एमीन प्रेजेंट है as a substituent, then we call amino. ये इसका इंटरकन्वर्ट देखिए कि यहां से ये जो OH है, यानी ये एसिड जो है वो अपना H plus ion donate करेगा, तो ये यहां पर एमीन ग्रुप जो है वो उसको एक्सेप्ट कर लेगा। तो हमारे पास क्या बनेगा, NH3 plus single bond CH R C double bond O single bond O minus, यही बनेगा। और हम इसको क्या कहते हैं, ज्विटर आयन कहते हैं। क्या कहते हैं? ज्विटर आयन कहते हैं। क्लियर? क्या मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं, अपन NH3 plus CH R single bond C O O, ये भी डेल माइनस और ये भी डेल माइनस। क्लियर? क्यों? क्योंकि रेजोनेटिक स्ट्रक्चर के थ्रू, अनुनादी संरचनाओं के थ्रू ये दोनों एक दूसरे के ऊपर माइनस चार्ज इंटरचेंज कर सकते हैं। क्लियर? तो ये देखिए आपके पास कि ये वाला पोर्शन कौन सा था? एमिनो एसिड का था। कौन सा था? Amino acid. इसमें ये एसिड और ये वाला बेस, आपको पता है जो H प्लस आयन डोनेट करता है वो किसकी तरह व्यवहार करता है? एसिड की तरह बिहेव करता है। और जो H प्लस आयन एक्सेप्ट कर लेता है वो कौन बन जाता है? बेस बन जाता है। तो यहां पर NH3 प्लस बना तो ये कौन बना? बेस, और ये कौन है? एसिड। ये दोनों एक दूसरे में इंटरचेंजेबल हो सकते हैं, इंटरकन्वर्ट हो सकते हैं, यानी एक ही मॉलिक्यूल है और उसी मॉलिक्यूल के अंदर क्या हो रहा है? चेंजिंग हो रहा है। उसको हम क्या कहते हैं? ये कौन सा आइसोमर शो करेंगे? मेटा में, टोटोमेरिज्म में शो करेंगे। कौन सा शो करेंगे? अगला एग्जांपल देखते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देखिए आपके पास कि C H three single bond C double bond O single bond C H two single bond C H three, ये आपके पास एक पोर्शन है, ठीक है। कौन है ये? वन टू थ्री फोर, क्या नाम हो गया इसका? ब्यूटेन टू ओन। क्या नाम है? Butane two one. तो ये ब्यूटेन टू ओन जो है वो आपके पास में क्या है? कंपाउंड है। इस कंपाउंड के अंदर हम लोग देखते हैं तो ये कंपाउंड क्या बना, इसमें इंटरकन्वर्जेबल क्या है बोलिए भाई। यहां से देखिए सी एस थ्री जैसा था वैसा का वैसा रह गया, सिंगल बॉन्ड सी, यहां से एक हाइड्रोजन जो है वो निकलेगा और किसके थ्रू पास चला जाएगा? ऑक्सीजन के पास, तो सिंगल बॉन्ड OH। इस वाले को देखिए, ये बॉन्ड टूटेगा तो सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट होगा, यहां पे एक हाइड्रोजन कम हो गया तो double bond C H single bond C H three. Clear? तो ये क्या बना हमारे पास? वन टू थ्री एंड फोर। नाम क्या हो गया? But two ene two ol. कहां पे अपने पास, यहां पे कौन था? कीटोन। अभी हमारे पास कौन है? एल्कोहल। कौन है? एल्कोहल। तो आप ध्यान से देखेंगे तो यदि इंटरकन्वर्जेबल है, एक दूसरे में इंटरकन्वर्ट हो रहे हैं, यानी कीटोन को किसमें कन्वर्ट किया जा सकता है? एल्कोहल में। ये हमारे पास कीटोन था और ये हमारे पास टू डिग्री एल्कोहल है। कौन सा है? Two degree alcohol. क्लियर? तो यहां पर ये दोनों एक दूसरे में इंटरकन्वर्जेबल हो रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, यदि मैं वापस देखूं तो ये रिवर्सिबल रिएक्शन है या नहीं है? ये OH जो है वो वापस अपना इलेक्ट्रॉन, हाइड्रोजन जो है प्रोटॉन किसको डोनेट करेगा? कार्बन को। तो यहां CS2 हो जाएगा, ये बॉन्ड ब्रेक होकर के या डबल बॉन्ड इधर कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब कि दोनों में क्या हो रहा है? इंटरकन्वर्जेबल हो रहा है। ऐसे कंपाउंड कौन सा आइसोमेरिज्म में शो करते हैं? टोटोमेरिज्म में शो करते हैं। क्या शो करते हैं? टोटोमेरिज्म। क्लियर है यहां तक? चलिए नेक्स्ट हमारे पास में है अगले अपने पास में अपन देखते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास में टॉपिक आता है, वो टॉपिक हमारे पास में कौन सा है? स्टीरियो आइसोमेरिज्म। कौन सा है? स्टीरियो आइसोमेरिज्म। अच्छा, ये जो था अभी तक हमने जो देखा था वो टू डी में थे, लेकिन स्टीरियो आइसोमर्स ये हमें किसमें देखने पड़ेंगे? थ्री डी में, यानी जिसका त्रिविम विन्यास होता हो। क्या होता हो? त्रिविम, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होगा। और इसके अंदर हमारे पास सबसे पहला एग्जांपल कौन सा है? ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, फर्स्ट पार्ट कौन सा है? ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। क्या होता है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, कोई बताएगा? ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म देखिए, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म लिखिए, optical isomerism is a stereo isomerism in which, in which compounds have same molecular formula, compounds have same molecular formula and, and structural, structural formula. Optical isomerism is a stereoisomerism in which compounds have same molecular formula and structural formula but differ in their rotation, in their but differ in their rotation of plane polarized light, in their rotation of plane polarized light. Clear? कि प्लेन पोलराइज्ड लाइट जो है उसके रोटेशन को क्या कर देती है, ये चेंज कर देती है, यानी बदल देती है। हम लोग इसमें क्या देखेंगे कि रोटेशन केमिकल फॉर्मूला सेम रहेगा, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम रहेगा, स्ट्रक्चरल फॉर्मूला सेम रहेगा, लेकिन प्लेन पोलराइज्ड लाइट की डायरेक्शन जो है, यानी यहां पर क्या क्रिएट होगा, मिरर इमेज क्रिएट होगा। क्या होगा? मिरर इमेज क्रिएट होगा। चलिए देखते हैं मिरर इमेज किस तरीके से क्रिएट हो रहा है।
H single bond C C S three O H C two H five. ये आपके पास में एक स्ट्रक्चर है। इस स्ट्रक्चर का यदि अपन मिरर इमेज क्रिएट करें तो मिरर इमेज क्या बनेगा, बोलिए क्या बनेगा? O H single bond C C S three H C two H five. Clear है, कोई दिक्कत? देखिए यहां पर हम हमेशा स्मॉल रिएक्टिव पार्ट से क्या देखेंगे, लेस रिएक्टिव पार्ट से देखेंगे किधर से, हाई रिएक्टिव पार्ट की तरफ, यानी less reactivity to high reactivity. Reactivity की सीरीज में less reactive to high reactive चलते हैं, जबकि हम लोग दूसरे में कंसंट्रेशन में देखें तो high concentration to low concentration आते हैं। Clear, high temperature to low temperature आते हैं, लेकिन यहां पर रिएक्टिविटी सीरीज है तो रिएक्टिविटी सीरीज में हमेशा less reactive to high reactivity. कौन सा डायरेक्शन हो गया? क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज रोटेशन हो गया। ये क्लॉकवाइज रोटेशन क्या कहलाएगा? डी फॉर्म कहलाएगा। क्या फॉर्म कहलाएगा? D form. और ये वाला ये हो गया anti clock, anti clockwise rotation. Anti clockwise rotation में क्या हो गया? एल फॉर्म। कौन सा फॉर्म है? एल फॉर्म रोटेशन हो गया। क्लियर? क्या हमने यहां पर, क्या हमने यहां पर स्ट्रक्चर चेंज किया? नहीं किया। क्या हमने मॉलिक्यूलर फॉर्मूला चेंज किया? नहीं किया। हमने सिर्फ क्या बनाया? मिरर इमेज क्रिएट किया। क्लियर? और उसी मिरर इमेज के अंदर हमने प्लेन पोलराइज्ड लाइट की रोटेशन देखी, और प्लेन पोलराइज्ड लाइट की रोटेशन कहां से होगी? Plane polarised light, simple ordinary light को, सिंपल लाइट को यदि हम लोग प्रिज्म में से या फिर किसी सॉल्यूशन के अंदर से पास आउट करते हैं तो वो क्या हो जाती है? डिफ्लेक्ट हो जाती है, उसका रोटेशन क्या हो जाता है? चेंज हो जाता है। उसको हम क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उसको? ऑप्टिकली आइसोमर्स कहते हैं। क्लियर? कोई दिक्कत? चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट एग्जांपल। ये डी फॉर्म और एल फॉर्म होता क्या है, इसको भी देख लेते हैं। डी फॉर्म, डी फॉर्म को क्या कहते हैं? डेक्स्ट्रो रोटेटरी। क्या कहते हैं? Dextro rotatory. क्लियर? क्या होगा? किधर से किधर होगा? प्लेन पोलराइज्ड लाइट किधर से किधर? लेफ्ट टू राइट। किधर से किधर रोटेशन होगा? हाँ जी, तो लिखिए plane polarised, plane polarised light rotate left to right side, left to right side, उसको क्या कहते हैं? Dextro rotatory. और नेक्स्ट है आपके पास में L form, levo rotatory. Levo rotatory, levo rotatory में क्या होगा? Plane polarise light, plane polarised light rotate किस साइड से किस side? Right to left. Clear? Right to left side. ठीक है, एक एग्जांपल और देखते हैं अपन लोग। C single bond O H H, glucose का एग्जांपल ले लें तो C O H H C H O H C O H H C H and C H two O H. ये इसका साइक्लिक स्ट्रक्चर है। और इसका यदि अपन मिरर इमेज देखें तो मिरर इमेज में क्या होगा? C O H H C O H H C H O H C O H H C H, और क्या हो जाएगा next? C H two O H. यही है। फर्स्ट वाला देखो किधर से किधर, less reactive to high reactive, यानी हम लोग इधर से इधर आ रहे हैं और इसमें लेफ्ट टू यानी राइट टू लेफ्ट, तो ये फॉर्म कौन सी हो गई? डी फॉर्म, और ये फॉर्म कौन सी हो गई? L form. क्लियर? ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी और ये वाला है आपके पास में लेवो रोटेटरी। ठीक है, वापस देखिए, plane polarised light rotate left to right side and तो are known as dextrorotatory, and levorotatory plane polarized light rotate light to left side is called levorotatory. ठीक है, ये आपके पास ग्लूकोज का एग्जाम्पल है। कुछ और एग्जाम्पल लेकर के बात करते हैं। देखिए, C S three single bond C, C H O O H single bond C three H seven, इसका मिरर इमेज क्रिएट करिए, क्या होगा इसका मिरर इमेज? हाँ जी, सी ओ एच इधर आ जाएगा, C S three C H O single bond C three H seven. Clear? हाँ जी, यहां पे सबसे लेस रिएक्टिव कौन है? सी एस थ्री। ठीक है, और सी एस थ्री और ओ एच में कंपैरिजन करो, या फिर इसमें और इसमें कंपैरिजन कर लो, सी थ्री एच सेवन और एल्डिहाइड में कंपैरिजन कर लो, तो बात तो वही बनेगी। तो इधर से इधर, और ये वाला इधर से इधर। ये कौन सा रोटेशन? क्लॉकवाइज रोटेशन। कौन सा है? तो कौन सा फॉर्म बना? डी फॉर्म। और ये कौन सा फॉर्म है? Anti clockwise, anti clockwise. कौन सा फॉर्म? एल फॉर्म। ये है एल फॉर्म। आ गया समझ में? कोई दिक्कत है? आइसोमेरिज्म के अंदर अपने पास में नेक्स्ट पॉइंट है, वो पॉइंट है जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म। जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म क्या होता है? जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म कोई बताएगा? What is the mean of geometrical isomers? Cis and trans form, cis and trans form are known as, are known as geometrical isomerism, are known as geometrical isomerism. Cis और ट्रांस फॉर्म को हम क्या कहते हैं? जियोमेट्रिकल आइसोमेरिज्म कहते हैं। ठीक है, सिस फॉर्म क्या होती है? What is the mean of cis form? हाँ जी, सिस फॉर्म क्या होती है बेटा? Two same types of group are present in same direction. Two same type of, two same type of groups are present, are present in the same direction, in the same direction are known as cis form, are known as cis form. यदि सेम टाइप के ग्रुप्स जो हैं वो आपके पास सेम डायरेक्शन के अंदर प्रेजेंट हैं तो वो फॉर्म कौन सी कहलाती है? सिस फॉर्म कहलाती है। कौन सी फॉर्म कहलाती है? सिस फॉर्म कहलाती है। नेक्स्ट अपने पास में आता है ट्रांसफॉर्म। तो ट्रांस की भी देखिए, ट्रांसफॉर्म क्या होगा? Trans form two same type, two same type of groups, two same type of groups are present, are present in opposite direction, opposite direction are known as trans form, trans are known as trans form. कि सेम टाइप के ग्रुप जो हैं वो यदि अपोजिट डायरेक्शन में प्रेजेंट हैं तो वो क्या कहलाते हैं आपके? ट्रांसफॉर्म कहलाते हैं। और यदि सेम डायरेक्शन में आ गए तो कौन से फॉर्म कहलाएँगे? सिस फॉर्म कहलाएँगे। क्लियर है? चलिए एग्जांपल देखिए आप इसके दोनों के, कि मेरे पास में एक कंपाउंड है C S three single bond C H two single bond C S three, C S three single bond C S two single bond C S three. अब एक चीज देखिए कि यहां पर ये पोर्शन जो है, इस वाले की बात करूं कि कंपाउंड को लेकर, ये एक इन दोनों को लेकर के मैं बात करूं, इस वाले दोनों को लेकर के, ठीक है, तो इनमें एल्कीन बनाते हैं C H double bond C S two, ये लीजिए, ये देखिए ये portion C S three single bond C H double bond C S two, clear. इसमें क्या बनेगा, इन दोनों को ले लीजिए, ठीक है, तो C डबल बॉन्ड C, ये वाले कार्बन आ गए दोनों। इस एक कार्बन के पास में क्या है, सी एस थ्री, दूसरे वाले के पास कौन है, हाइड्रोजन, इसके पास कौन है, हाइड्रोजन, इसके पास कौन है, हाइड्रोजन। क्लियर, कोई दिक्कत? क्या आप इसमें सिस और ट्रांस देख सकते हो? देख सकते हो? हाइड्रोजन हाइड्रोजन दोनों एक साइड है, तो ये फॉर्म कौन सी हुई, इसमें नाम दे दीजिए, ये वन और ये टू, और ये सी एस थ्री और ये वन, सी एच वन। यहां पर एक दूसरी कंडीशन बन सकती है, C S three single bond C H one double bond C H one H two, ठीक है, एच वन एच वन दोनों एक साइड में है, तो कौन सी फॉर्म बनेगी, सिस फॉर्म। कौन सी फॉर्म है? और यदि एच वन एच वन दोनों एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है तो वो कौन सी फॉर्म बनेगी, ट्रांसफॉर्म बनेगी। कौन सी फॉर्म है, ट्रांसफॉर्म। आ गया समझ में? जब same type of group in same side that is called cis, same type of group in opposite direction that is called trans form. ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, C S three single bond C C two H five, C two double bond C single bond C S three C two, या इसको कर सकते हैं अपन।
ये लीजिए Cl, किसको ले लेते हैं? Cl। ये अपने पास में एक कंपाउंड है, इस कंपाउंड की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो C double bond C, C S three C L, C S three C two H five. दूसरा क्या पोर्शन बन सकता है? C S three C double bond C, यहां पर क्या लिखूं? C L C S three C two H five. देखिए अपन सी टू एच फाइव और क्लोरीन इन दोनों को लेकर भी, भी बात कर सकते हैं कि ये दोनों के दोनों कौन, कौन से ग्रुप है? डिफरेंट ग्रुप है। ये दोनों डिफरेंट ग्रुप यदि एक ही साइड में है तो कौन सा फॉर्म? Cis form. दोनों डिफरेंट ग्रुप एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन पे है तो कौन सा फॉर्म? ट्रांसफॉर्म। या दो सेम टाइप ऑफ ग्रुप यदि एक ही साइड में है तो सिस, और सेम टाइप ऑफ ग्रुप दोनों अलग अलग साइड में है तो ट्रांस। तो ये तो फॉर्म कौन सी हो गई? Cis form. ये फॉर्म कौन सी हो गई? ट्रांसफॉर्म। कौन सी फॉर्म हो गई? ट्रांसफॉर्म। क्लियर है यहां तक? कोई दिक्कत है? है तो बोलिए। क्लियर है यहां तक? तो ये हमारा आइसोमेरिज्म का टॉपिक होता है कंप्लीट। क्लियर? तो आइसोमेरिज्म के टॉपिक के अंदर हमने देखा कि आइसोमेरिज्म होती क्या है, क्या होता है isomerism. Compound have the same molecular formula and physical and chemical properties but have the different type of structural formula, that is called isomerism. How many types of isomerism? There are two types of isomerism. First type structural isomerism and the second one is geometrical isomerism. Structural isomerism कितने टाइप्स के होते हैं? पहला चेन आइसोमर्स, दूसरा position, third number functional group, fourth number metamerism and fifth number tautomerism. उसके जस्ट आगे अपने पास स्टीरियो आइसोमर्स टू टाइप्स के, optical isomers and geometrical isomerism. अपने पास में एक पोर्शन और है, उस पोर्शन को भी अपन थोड़ा सा देख लेते हैं, जिसके अपन कहते हैं कि न्यूमैन प्रोजेक्शन। न्यूमैन्स प्रोजेक्शन। जैसे अपन ने सिस और ट्रांसफॉर्म देखा था, जिसमें सेम टाइप के ग्रुप कहां थे, सेम टाइप के ग्रुप कहां थे, एक साइड में, तो उनको अपन ने सिस कह दिया था, या सेम टाइप के ग्रुप अपोजिट साइड में थे तो अपन ने उनको क्या कहा था, ट्रांसफॉर्म कहा था। यहां पर न्यूमैन ने पर्टिकुलर एक प्रोजेक्शन दिया था, वो दिया था किसके लिए, सिंगल बॉन्ड के लिए। किसके लिए दिया था? ये तो अभी डबल बॉन्डेड था जिसमें सिस और ट्रांस देख रहे थे, लेकिन यदि हमारे पास सिंगल बॉन्ड आए तो क्या करें? जैसे मेरे पास में आ गया C S three single bond C S three, इसको क्या कहोगे, इसमें कैसे शो करोगे? क्योंकि इसमें कार्बन तो तीन है, जबकि हम तो सीसो ट्रांस में क्या कर सकते हैं, दो ही रोटेशन को तो शो कर सकते हैं ना भाई, सेम टाइप ऑफ ग्रुप है, तीसरा हाइड्रोजन कहां लेकर के जाएंगे? तो इसके लिए हमारे पास में क्या आया, न्यूमैन्स प्रोजेक्शन आया। न्यूमैन ने क्या कहा कि इस वाले कार्बन को, ये वाला मेरे पास में ये पेन है, इस पेन के एक टिप पॉइंट पे यहां कार्बन है, दूसरा कार्बन कहां पर है? यहां पर है। यदि मैं आपके सामने इस कार्बन को कर दूं तो क्या आपको पीछे वाला कार्बन दिखाई देगा? नहीं दिखाई देगा। तो यानी इस वाले गोले के इस सेंटर पॉइंट पर ये वाला कार्बन बैठा है और इस कार्बन से कितने हाइड्रोजन अटैच है? तीन। ये वन, ये टू और ये वाला थ्री। अब इसके जस्ट पीछे कौन है? सेकंड नंबर कार्बन है, ये वाला, ठीक है। और यदि ये हाइड्रोजन एक दूसरे के सामने आ जाए, यानी कि मैं इसको शो तो नहीं कर सकता, यदि इसके एकदम सामने तो दिखाई नहीं देगा, लेकिन यदि थोड़ा सा देखें तो हमें दिखाई नजर आएगा। तो मैं इसको किससे डोनेट कर सकता हूं? ये H, ये H और ये H। Dot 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 का मतलब है कि ये हाइड्रोजन जस्ट इस हाइड्रोजन के क्या है? पीछे। तो जब एक ही same type of group in same side, same type of group in same side, hydrogen hydrogen के एकदम पास में, ये हाइड्रोजन इस हाइड्रोजन के पास में, तो कौन सा फॉर्म कहलाएगा? सिस फॉर्म कहलाएगा। कौन सा फॉर्म कहलाएगा? तो इसकी ट्रांसफॉर्म क्या बनेगी? ये पहले वाला जैसा कार्बन था वैसा का वैसा है, ठीक है। अब इनकी रोटेशन को हम क्या कर देंगे? चेंज कर देंगे। क्या करेंगे? चेंज। रोटेशन चेंज करने पे हमें क्या मिलेगा? ये जो रोटेशन है ये इसके हाइड्रोजन यहां इसके बीच में आ जाएगा, ये हाइड्रोजन इसके बीच में आ जाएगा और ये हाइड्रोजन इसके बीच में आ जाएगा। तो ये कौन सी फॉर्म बनी? ट्रांसफॉर्म। क्यों बनी? क्योंकि सेम टाइप ऑफ ग्रुप एक दूसरे के सामने नहीं है। कितने डिग्री पर है? 90 डिग्री पर, जिसकी वजह से ये कौन सा फॉर्म बना? ट्रांसफॉर्म। ये कौन सा form? Cis. That one is trans. Clear है? ये किसने दिया? न्यूमान नाम के साइंटिस्ट था जिसने ये वाला प्रोजेक्शन दिया, तो इसको क्या नाम दे दिया गया? न्यूमान प्रोजेक्शन। एक प्रोजेक्शन और है जिसका दूसरा नाम क्या है? सोहार्स। सोहार्स प्रोजेक्शन। क्लियर? अब देखिए न्यूमैन ने इसको किसमें डिनोट किया? इसको सर्कल में डिनोट कर दिया, तो इसने इसको किसमें डिनोट किया? स्ट्रेट लाइन में। किसमें? इसी का ही देख लेते हैं example, C S three single bond C S three. Clear? तो देखिए यहां पर ये रोटेशन देखते हैं, ये कार्बन एक यहां पर है, एक कार्बन यहां पर है। पहले वाले सी एस थ्री को डिनोट करता हूं मैं, तो ये वाला पोर्शन H, H और ये H। Clear है? तो दूसरे वाला भी इसी के तरीके से होगा, H, H और H। देखिए दोनों एक दूसरे के सामने सामने नहीं है ना, हाइड्रोजन हाइड्रोजन के सामने है, यह हाइड्रोजन इसके सामने है, यह हाइड्रोजन इसके सामने, तो कौन सा फॉर्म बना? सिस फॉर्म बना। कौन सा बना? इसी का दूसरा रोटेशन देखते हैं, ये ऊपर वाले को जैसा था वैसा का वैसा रख लो, ये H। अब क्या कर दो, इसको 90 डिग्री पे टर्न कराओ, तो 90 डिग्री पे टर्न कराएंगे तो H, H और ये H। क्लियर? तो ये कौन सा फॉर्म बना इसका? ट्रांसफॉर्म। इसका मतलब कि न्यूमैन ने जो प्रोजेक्शन दिया था वो अपना सर्किल रोटेशन में दिया था, जबकि सोहार्स ने जो प्रोजेक्शन दिया वो प्रोजेक्शन स्टार्ट स्ट्रेट लाइन के थ्रू क्या किया, उसको डिनोट किया गया। ठीक है, तो ये वाला प्रोजेक्शन है वो हमारे सिंगल बॉन्ड में काम आता है। आ गया समझ में? कोई दिक्कत है? अरे दिक्कत है क्या? अब यदि हमारे पास में ये तो स्ट्रेट लाइन कंपाउंड थे, यानी जिसको अपन बोलते हैं चेन कंपाउंड्स, यदि हमारे पास साइक्लिक कंपाउंड आ जाए तो क्या करोगे, क्या करिएगा आप? तो देखिए साइक्लिक कंपाउंड्स को भी देख लेते हैं कि हमारे पास में सबसे पहले कौन है, बोट कन्फर्मर। एक है हमारे पास बोट कन्फर्मर और दूसरा कौन सा है, chair conformer. Boat conformer and chair conformer. ठीक है, मेरे पास में ऑप्शन है साइक्लो हेक्सेन, साइक्लो और साइक्लोहेक्सेन का फॉर्मूला क्या होता है, C six H twelve. Boat का मतलब क्या हो गया, बोट का मतलब नाव के जैसी संरचना, चेयर कन्फर्मर यानी चेयर के जैसी संरचना। तो बोट कन्फर्मर कैसे बनेगा, ये वाला बोट, यहां पर कौन बैठा, एच एच, हर जगह कार्बन है, है या नहीं है, एच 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 एच, ये एच और ये भी एच, तो सी सिक्स एच ट्वेल्व है। चेयर कन्फर्मर कैसे बनेगा, यहां भी कौन बैठेंगे, एच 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 एच, ये आपका कौन सा कन्फर्मर है, चेयर कन्फर्मर। ठीक है, इसमें देखिए कि बोट कन्फर्मर कन्फर्मर को यदि हम ध्यान से देखते हैं तो इसके अंदर सारे के सारे एक दूसरे के एक जैसे टाइप में ही है, समान ग्रुप, सेम साइड, ये सेम और ये सेम, ये सेम, ये सेम, ये सेम, ये सेम, और यहां पर अपोजिट डायरेक्शन, ये देखो दोनों एक दूसरे के अपोजिट है, है या नहीं है। अब मुझे एक चीज बताओ, इन दोनों में से मोर स्टेबल कंपाउंड कौन सा होगा, बोट कन्फर्मर या चेयर कन्फर्मर? Chair conformer. क्यों? क्योंकि यहां पर जो है सेम टाइप ऑफ ग्रुप जो है वो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन पर है, जिस वजह से इनके बीच में रिपल्शन क्या होगा, कम होगा, और जब रिपल्शन कम होगा तो स्टेबिलिटी भी क्या होगी, मोर। तो ये होगा आपके पास में मोर स्टेबल, क्या होगा, मोर, और ये क्या होगा, लेस स्टेबल।
क्यों होगा? क्योंकि CS2 CS2 एक दूसरे के सामने आएंगे, सामने आएंगे तो रिपल्शन ज्यादा होगा, और रिपल्शन ज्यादा होगा तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी? डिक्रीज हो जाएगी। इधर same type of group in present on different directions, जिसकी वजह से रिपल्शन क्या होगा? कम, और रिपल्शन कम होने की वजह से स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी? इंक्रीज हो जाएगी। क्लियर? ये हमारे पास में आइसोमेरिज्म का टॉपिक होता है आज हमारा कंप्लीट। क्लियर? तो आज ये आइसोमेरिज्म का टॉपिक कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट जो है वो हम लोग देखेंगे कि लैक्टोज की स्ट्रक्चर्स क्या होती है, सुक्रोज की स्ट्रक्चर क्या होती है, गैलेक्टोज की स्ट्रक्चर्स कैसी होती है, और नेक्स्ट उसके बाद में हम लोग देखेंगे इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज। क्लियर? तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।